नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical gardening with Abhi में। आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और Mansoon season आपके यहाँ दस्तक दे चुका होगा। अगर नहीं दिया होगा तो एक हफ्ते में आ जाएगा, गर्मी से राहत मिल जाएगी। गर्मी से राहत दिलाने के साथ साथ पौधे हम जो हमारे देखिए इस प्रकार से झुलस गए हैं, इनके लिए या फिर जो नए पौधे आप लेके आते हैं अपने गार्डन में, उनके लिए मिट्टी जो तैयार करना होता है वो सबसे जरूरी चीज होती है। और खास करके Mansoon season जो नए गार्डनर होते हैं, बिगनर्स होते हैं, उनके लिए सबसे बेस्ट होता है Gardening शुरू करने के लिए। तो इसके लिए जो सबसे जरूरी चीज होती है वो होता है नए पौधों के लिए सॉइल मिक्स। Mansoon season में कैसी सॉइल मिक्स बनानी चाहिए, क्या-क्या चीजें मिलानी चाहिए और कितनी मात्रा में मिलानी चाहिए जिससे कि जो पानी है वो गमले में टिके नहीं, ड्रेन हो जाए और साथ में पौधों को न्यूट्रिएंट्स भी काफी अच्छी मात्रा में मिलती रहे। तो आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। साथ में हम इस वीडियो में आपको आ, मिट्टी बनाने के साथ साथ नए पौधे को गमले में लगा के भी दिखाएंगे और साथ में वाटरिंग भी दिखाएंगे कि बिल्कुल भी पानी गमले में रुकेगा नहीं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या-क्या चीजें हमने लेनी है। हमने लेनी है एक पार्ट जो नॉर्मल गार्डन सॉइल है हमारा, वो अगर आपके यहाँ जो मिट्टी है वो आ, काफी हार्ड है या चिकनी मिट्टी है तो आप उसको जो है आ, पहले आ, लूज कर लें, जिसमें आप एक पार्ट गार्डन सॉइल साथ में एक पार्ट जो रेत है, सैंड है, वो मिला के उसके बाद जो चीजें मैं बताऊंगा उनको उतनी ही मात्रा में लेनी है। अगर आपकी मिट्टी पोरस है, इस प्रकार से भुरभुरी है जैसे आप देख रहे हैं मेरी मिट्टी, तो फिर आगे आपको क्या-क्या चीजें मिलानी है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए एक भाग हमने ले लेनी है नॉर्मल अपने ही गार्डन से मिट्टी। इस मिट्टी में हम एक भाग ही लेंगे खाद। खाद आप वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं, काउ डंग कंपोस्ट ले सकते हैं या फिर किचन वेस्ट से बना हुआ कंपोस्ट ले सकते हैं। अगर आप काउ डंग कंपोस्ट लेते हैं तो वो अच्छे से देखिए सड़ी हुई होनी चाहिए। हमने काउ डंग कंपोस्ट लिया है, ये काफी अच्छे से सड़ी हुई खाद है। न, ताजा गोबर आपको यूज नहीं करना है इसमें। इसके साथ ही दोस्तों हम लेंगे एक ही भाग में कोकोपीट। अब कोकोपीट अक्सर लोग कहते हैं कि मॉइस्चर को होल्ड करता है, पानी होल्ड करता है, तो Mansoon season में इसको नहीं मिलाना चाहिए। पर नहीं, कोकोपीट देखिए मिलाने से क्या होता है, ये पानी को होल्ड तो करता है पर साथ साथ जो एक्सेस वाटर होता है, एक्स्ट्रा वाटर होता है, उसे ड्रेन होने के लिए मिट्टी का टेक्सचर काफी अच्छा कर देता है। तो जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो रिलीज हो जाता है, निकल जाता है गमले से बाहर। तो कोकोपीट को मिलाना बहुत जरूरी है। साथ में मैंने आपको बताया था कि अगर आपकी मिट्टी चिकनी है तो उसमें मिट्टी को भुरभुरी बना लेनी है और हम मिलाएंगे आधा भाग उसमें रेत। रेत का काम क्या है, मिट्टी को पोरस बनाना। जो पानी आएगा, जो बारिश का पानी होगा, वो अच्छे से ड्रेनेज सिस्टम इसका अच्छा हो जाएगा रेत की वजह से, और मिट्टी जो है पानी जितना भी एक्सेस वाटर होगा उसको ड्रेन कर देगा, ड्रेन हो जाएगा। साथ बारिश में, मानसून में पानी आ, बारिश होती रहती है, इससे फंगस बनता है। फंगस से पौधों को बचाने के लिए आपको लेनी है बारह इंच के गमले के लिए अगर हम बात, बात करें तो एक से दो मुट्ठी नीम खली।
नीम खली के बाद दोस्तों न्यूट्रिएंट्स हमने दे दिए हैं इसमें कंपोस्ट के रूप में। साथ में करीब हम 12 इंच के गमले के हिसाब से बात करें तो हमने लेनी है सीवीड का ग्रेनुअल, और वो बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लेनी है। देखिए इस प्रकार से कुछ ग्रेनुअल्स हमें इस मिट्टी में मिला देना है। और इसके साथ एक लास्ट चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि फंगस और कुछ बीमारियां जो पैदा होती हैं उनसे पहले ही अगर आप सतर्क नहीं रहेंगे तो बाद में वो ज़्यादा नुकसान पहुंचाती हैं। तो हमें एक चम्मच हल्दी पाउडर अपनी इस मिट्टी में मिला लेना है। हमारी सारी चीज़ें हमने एक टब में डाल ली हैं। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए मिक्स अच्छे से करना है कि सारी चीज़ें आपस में बैलेंस रूप से मिल जाएं, और जब सब कुछ मिल जाती है अच्छे से तो हमारा जो सॉइल मिक्स है, पॉटिंग मिक्स, ये बनके रेडी हो गया है। अब इसे हम अपने गमले में डाल के इसमें पौधा लगा सकते हैं। इसमें आप कोई भी पौधा, फल वाला हो, फूल वाला हो, सब्जियों वाला हो, कोई भी पौधा जो आप लगाना चाहते हैं उसे किसी भी ग्रो बैग में, मिट्टी का ग्रो गमला हो, सीमेंट का गमला हो, प्लास्टिक हो या ग्रो बैग हो, सब में इसको आप इस सॉइल मिक्स को भर के अच्छे से अपने पौधे को लगा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जियो फैब्रिक ग्रो बैग है और इस ग्रो बैग में हम इस पॉटिंग मिक्स को भर के इसमें रबड़ का पौधा जो हम लेके आए हैं नर्सरी से उसे लगाएंगे। तो इसको हम अच्छे से इसमें भर लेते हैं। तो दोस्तों ये देखिए हमारा रबड़ का पौधा है जिसको कि हम इस अपने 12 इंच के जियो फैब्रिक ग्रो बैग में लगाने जा रहे हैं। तो मिट्टी आपने देख ली, ग्रो बैग को हमने आधा भर लिया है। अब इस पौधे को हम इस ग्रो बैग में लगाएंगे। तो दोस्तों पौधा लगाने का सबसे सही तरीका होता है कि मिट्टी को आप आधा ग्रो बैग भर लीजिए और साथ में जो रूट बॉल होता है उतना हिस्सा गमले का खाली छोड़िए और फिर पौधे को इसमें रखने के बाद आप बाकी जो बचा हुआ हिस्सा है उसे मिट्टी से भर दें। देखिए इस प्रकार से हमने पूरे गमले को मिट्टी से भर देना है अच्छे से। इस प्रकार से देखिए हमारा पौधा लग के तैयार हो गया है। अब इसको कर देंगे इसमें हम वाटरिंग। ये देखिए दोस्तों पूरा पानी इस मिट्टी में गायब हो गया और जो एक्सेस वाटर होगा वो ड्रेनेज होल के रास्ते आपका निकल जाएगा। तो इस प्रकार की जो मिट्टी होती है उसमें अगर आप Mansoon season के पौधे लगाते हैं तो वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस होते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। कोई सवाल हो, सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।